हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबकी मेरे चैनल पे जिसका नाम है recipe Saas Bahu Ki। तो आज हम बनाने जा रहे हैं काले chane ki ghugni, जो यह एक बिहारी रेसिपी है जो बहुत टेस्टी लगता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए, हमने सबसे पहले काले चने को रात में भिगो करके रख दिया था, ये अच्छी तरह से फूल चुका है। तो सबसे पहले चने को कुकर में डाल दिए हैं और इसमें हमने पानी डाल दिया है और हल्का सा नमक डाल दिया है। अब इसे हम दो सीटी आने तक पका लेंगे। तो हम फटाफट प्याज और हरी मिर्च टमाटर काट लिए हैं। तो देखिए, चना जो है अच्छी तरह से पक चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए फटाफट फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें हमने दो से तीन चम्मच छोटे चम्मच से सरसों का तेल डाल दिया है और तड़का लगाने के लिए आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। फिर इसमें हम हरी मिर्च और प्याज डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेते हैं। प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, लगभग हम एक से आधा मिनट ही फ्राई करना है। तो अब इसमें हम टमाटर डाल देते हैं और टमाटर को भी ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, वरना ये ज़्यादा गल जाएगा तो अच्छा नहीं लगता है, टेस्ट नहीं आता है। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं और लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं ताकि बहुत अच्छा तीखापन आता है और बहुत टेस्टी लगता है। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं। उबालते समय भी हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम नमक डाले हैं। तो अच्छी तरह से टमाटर प्याज सारे अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब इसमें हम चना जो उबाल कर के रखे थे वो डाल देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। तो अब इसमें हम भुना हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच डाल देते हैं और इसमें हम आधा चम्मच चाट मसाला डाल देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए घुगनी बन के तैयार हो चुका है। तो अब गैस हम बंद कर देते हैं। आप सुबह के ब्रेकफास्ट में या शाम के नाश्ते में बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है घुगनी, जितना अच्छा दिख रहा है उतना ही बढ़िया टेस्टी लगता है ये घुगनी। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फटाफट हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। तो देखिए हमने सर्व कर दिया है। तो ऊपर से हम थोड़ा सा इसमें नींबू निचोड़ देते हैं ताकि इसका स्वाद और चटपटा लगे। देखिए मुंह में पानी आने लगा। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Bye bye.